जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari। सब एक बड़ी मज़ेदार न्यूज़ है अभी अभी लेटेस्ट एक घंटे पहले की। पंजाब में हूं मैं इस समय, जलंधर में, और समाचार ये है कि साहब जलंधर के बगल में सत्रह किलोमीटर दूर एक जिला है कपूरथला। कपूरथला का जिला हेडक्वार्टर जलंधर से सिर्फ सेवनटीन किलोमीटर दूर है, बीस मिनट लगते हैं हम लोग को जाने में। तब वहाँ का समाचार यह है कि कपूरथला डिस्ट्रिक्ट के सभी सीबीएसई स्कूल्स की एक, एक छोटा सा ग्रुप है, उसको सहोदय बोलते हैं। तो सभी सीबीएसई स्कूल्स के प्रिंसिपल्स आज इकट्ठे होके डीसी कपूरथला, डिप्टी कमिश्नर जो कलेक्टर साहब होते हैं, उनसे मिलने के लिए उन्होंने अपॉइंटमेंट मांगा था। तो कलेक्टर साहब ने जो है पूरा एजुकेशन डिपार्टमेंट के भी सारे ऑफिसर्स को, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर, उसमें दो तीन अलग अलग पोस्ट होती हैं, डीईओ एलिमेंट्री होता है, डीईओ सीनियर सेकेंडरी होता है, सेकेंडरी होता है, ऐसे ये सारे एजुकेशन डिपार्टमेंट के सारे ऑफिसर्स, कलेक्टर साहब, एडिशनल कलेक्टर जो होते हैं, एडीसी जो होते हैं वो और थे, और लगभग पैंतीस स्कूलों के प्रिंसिपल्स थे। ये भी अभी एकदम ताज़ा घटना बता रहा हूँ, एक घंटा पहले वो सारे प्रिंसिपल्स जो हैं कलेक्टर साहब से मिलके निकले हैं। और कलेक्टर साहब को सारे कपूरथले जिले के सारे प्रिंसिपल्स ने एक ज्ञापन दिया है और उन्होंने कहा साहब ये हमारे स्कूलों के गेट पे आम आद, आदमी पार्टी के कार्यकर्ता आके धरने दे रहे हैं और उत्पात मचा रहे हैं, गेट पीट रहे हैं, ज़बरदस्ती अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं, प्रिंसिपल के ऑफिस में घुस जा रहे हैं बीस बीस पच्चीस पच्चीस लोग और वहाँ चिल्ला रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आप, और पेरेंट्स को बोल रहे हैं कि स्कूल में फ़ीस मत दो, फीस मत दो, फीस मत दो, और इन स्कूलों को फीस लेने का कोई अधिकार नहीं है और अभी नई गवर्नमेंट बनी है और भगवंत मान साहब जब डिसीजन लेंगे तब देना है फीस, ऐसे फीस नहीं देनी है। तो उन्होंने प्रिंसिपल्स ने सब कल, कलेक्टर साहब से कहा कि भैया ये क्यों स्यापा हमारे से गले मड़ रखा, आप एक काम करो ना यार, हम बिल्कुल ही एक पैसा फीस नहीं लेते, हम बिल्कुल एजुकेशन फ्री कर देते हैं। आप जहां सौ सरकारी स्कूलों को ग्रांट देते हो, हम तो सिर्फ पैंतीस स्कूल हैं, हमको भी ग्रांट दे दो, हमारे टीचर्स को भी जो है वो आप सरकारी ग्रेड की तनख्वाह दे दो, सारी फैसिलिटीज जो अन्य सरकारी स्कूलों में बच्चों को देते हो हमको भी दे दो, हम किसी भी पेरेंट्स से एक रुपए भी फीस नहीं लेंगे।
तो मतलब ये क्या, तो वहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसर थे उन्होंने तो हैंड्स अप कर दिए। उन्होंने कहा था कि मैं तो जी तंग आ गया हूँ, मैं आपकी बात सुनूं या उनकी बात सुनूं। वो तो डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर ने एक वर्ड यूज किया कि they are rogue elements, this was were his words, कि ये तो रोग एलिमेंट्स हैं, ये इन्होंने आके ऐसे ही आपके यहाँ उत्पात करना है। और तो ये आज की घटना है। अब मैंने इस संबंध में, और समाज में एक बड़ी बहस चलती रहती है कि प्राइवेट स्कूल वाले लूटते हैं। ये बात एकदम सही है सर, प्राइवेट शिक्षा बहुत महंगी है, प्राइवेट स्कूल वाले बहुत पैसे लेते हैं, अनाप शनाप पैसे लेते हैं, उनके बड़े हिडन चार्जेस होते हैं, हर चीज में पैसा कमाते हैं। ये एकदम अच्छा, ये पेरेंट की बात एकदम सही है, पैसे लेते हैं। अच्छा, पर सवाल ये है कि आखिर पेरेंट इन Private Schools में अपने बच्चे भेजता क्यों है? समाज की ये समस्या है, जरा इसको जरा गहराई से आइए समझते हैं। इसके अलावा पेरेंट्स की एक शिकायत रहती है, जैसे सीबीएसई स्कूल्स में जो बच्चे होते हैं उनके पेरेंट्स, और ये ये जो है ना, ये आम आदमी पार्टी द्वारा धरना दिए जाने की जो घटना है, ये आज से पाँच साल पहले भी 2017 का जब चुनाव आया था तब भी आम आदमी पार्टी वाले ऐसे स्कूलों के सामने धरना देते थे और ये agitation करते थे कि एनसीईआरटी की किताबें लगाओ, एनसीईआरटी की किताबें लगाओ, एनसीईआरटी की किताबें लगाओ, आपने प्राइवेट किताबें क्यों लगा रखी हैं। ये इनका एक मुद्दा होता था। इसके अलावा एक मुद्दा होता था कि स्कूल के अंदर से यूनिफॉर्म नहीं बिकेगी, स्कूल के अंदर से यूनिफॉर्म नहीं बिकेगी, इनका एक मुद्दा और ये होता था। और ऐसे बहुत सारे मुद्दे होते हैं। तो मैं इस, इस ये एक समस्या है समाज की, और सिर्फ पंजाब की नहीं है, ये पूरे देश की एक समस्या है। इस पे मैं ना दो तीन चार वीडियोस बना के एक सीरीज बनाता हूं, तो मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता देता हूं आपको। तब हमने शिक्षा के क्षेत्र में काम किया है, और जैसा कि मैंने आपको बताया था अपने मैं कौन हूँ वाला जो मेरा परिचय वाला वीडियो है, उसमें मैंने बताया था कि मैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब करता था, और जॉब के सिर्फ चंद महीने बाद, चंद साल बाद मैंने उस दिल्ली की अपनी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की कोच की जो है जॉब से छुट्टी ली और मैं गांव चला गया और मैंने जो है पेड़ के नीचे बैठा के मैंने और मेरी पत्नी ने बच्चों को पढ़ाना शुरू किया।
और सत्रह साल तक ऐसा किया। और हम तो सब ग्रास रूट लेवल पे बच्चों को पढ़ाते थे, ऐसे बच्चों को जिनको कभी पैर में जूता नसीब नहीं हुआ, ऐसे बच्चों को जिनको कभी कॉपी पेंसिल तक नसीब नहीं हुई। महंगी किताबों की तो बात छोड़ दीजिए। तो तब हम उस जमाने में एनसीईआरटी का एक सिलेबस पढ़ाते थे और एनसीईआरटी की बुक्स का हमने एक बुक बैंक बना लिया था। उन उस जमाने में हमारे गांव में अगल बगल में सैदपुर में कहीं पर भी एनसीईआरटी की बुक्स नहीं मिलती थी। तो मुझे याद है मैं ना अपने सिर पे लाद लाद के बनारस से और इलाहाबाद जाके, बहुत सारी बुक्स थी जो बनारस में पूरी स्टॉक नहीं मिलता था, जैसे वो फलानी किताब जी दो महीने से आई नहीं रही है, चौथी क्लास की ईवीएस आ नहीं रही, पांचवी क्लास की इंग्लिश नहीं मिल रही। तो ऐसे मुझे पता लगा कि इनका एक बहुत बड़ा गोडाउन इलाहाबाद प्रयाग में है। और मुझे याद है मैं ट्रेन पकड़ के प्रयाग से दो दो तीन तीन बड़े बड़े बोरी भर के बड़े बड़े बंडल बुक्स के लेके आया करता था इलाहाबाद से। फिर हमने क्या किया, बुक बैंक बना लिया था स्कूल में कि लो साल भर किताब पढ़ो और साल बाद किताब हमें वापस कर दो, जिससे कि अगले साल फिर कोई बच्चा पढ़ सके। ऐसे हम लोग बहुत जुगाड़ थे। तो हम सब एनसीईआरटी की किताबें चलाया करते थे। और उस जमाने में मुझे याद है एनसीईआरटी की किताब दस या पंद्रह रुपए की मिला करती थी। ये नाइनटीन नाइन्टीज की बात है। और हमने तो साहब बहुत ही सीमित संसाधनों में, मतलब ब्लैक बोर्ड है नहीं है, चौक है या नहीं है, बच्चों के फर्नीचर ही होता था, बच्चे जमीन पे बोरी पे बैठते थे। हमने तो ऐसे संसाधनों में पेड़ के नीचे, बहुत हुआ तो एक छप्पर डाल लिया पेड़ के नीचे, ऐसे हमने स्कूल चलाया। तो we know how to work at the grass root level. तो जब मेरी पत्नी यहाँ सुल्तानपुर लोधी के एक बहुत बड़े इंग्लिश मीडियम स्कूल में प्रिंसिपल बन के आई, तो उन्होंने क्या किया कि सारे स्कूल में सी एनसीईआरटी की किताबें लागू कर दी कि हम अपने स्कूल में एनसीईआरटी की बुक्स ही चलाएंगे और स्ट्रिक्टली स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी का करिकुलम फॉलो करेंगे। अच्छा, चूंकि मैंने आपको बताया कि मैं खुद केंद्रीय विद्यालय का पढ़ा हुआ हूँ और उनका सिलेबस, उनका करिकुलम, उनका पढ़ाने का तरीका मुझे बेस्ट लगता है। और केंद्रीय विद्यालय जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के गवर्नमेंट स्कूल्स है, जहां वो जो specially central government employees, army के बच्चों के लिए, आर्मी फैमिलीज के लिए वो स्कूल खोले गए थे और उनका पूरा करिकुलम हम अपने उस स्कूल में फॉलो करते थे। वही हमने कहा कि वो बेस्ट करिकुलम है, तब उसमें पूरा बाकायदे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, रोट एजुकेशन बहुत कम है और प्रैक्टिकल एजुकेशन बच्चों को दी जाती है, लर्निंग बाय डूइंग, वो जो सारे इनोवेटिव मेथड्स होते हैं, अच्छे मेथड्स हैं पढ़ाई के, वो हम फॉलो करते थे। तो एक दिन क्या हुआ था, पेरेंट्स का एक दल प्रिंसिपल साहब के ऑफिस में आया, मैं वहाँ बैठा हुआ था, बाई चांस हमारे चेयरमैन साहब भी वहाँ बैठे हुए थे। तो पेरेंट्स, पांच छः पेरेंट्स थे अलग अलग क्लासेस के। उन्होंने कहा जी ये केड़ियाँ किताबां तुसी लाइयां होइयां, ये कौन सी घटिया किताबें आपने लगा रखी हैं। तो मोनिका ने कहा अरे सर क्या बात कर रहे हैं, this is NCERT, Hindustan का सबसे अच्छा करिकुलम, सबसे अच्छी बुक्स। तो उन्होंने साहब अपने झोले से एक प्राइवेट प्रकाशन की किताब निकाल के सामने, देखो जी ये कि, कि, कितनी अच्छी किताब है और आपने क्या ये घटिया सी किताब लगा रखी है। तो हमने उनको ये समझाने की कोशिश की कि, कि जी कागज का, किताब की प्रिंटिंग, कागज की क्वालिटी पे मत जाइए, उसकी कलरफुलनेस पे मत जाइए, किताब में कितनी कलरफुल है ये इंपॉर्टेंट नहीं होता है, किताब के अंदर क्या लिखा है, किताब के अंदर ज्ञान क्या है, ये इंपॉर्टेंट होता है। पर सब उन पेरेंट्स की समझ में नहीं आ रहा था। दूसरी बात, उनको एक समस्या थी कि आप छोटे बच्चों को सिर्फ तीन सब्जेक्ट क्यों पढ़ाते हैं। तो हमने कहा जी एनसीईआरटी का और हमारा नेशनल करिकुलम है एक, वो पढ़ाते हैं हम। बोले नहीं वो फलाने प्राइवेट स्कूल में तो आपने सिर्फ तीन किताब लगाई है, उन्होंने अट्ठारह किताबें उन्नीस किताबें लगा रखी हैं। उनके यहाँ मॉरल साइंस भी, मॉरल एजुकेशन भी पढ़ाते हैं, तो ये भी पढ़ाते हैं, तो वो भी पढ़ाते हैं, तो कंप्यूटर की भी किताब है, तो जीके की किताब है, वहाँ पे हिंदी इंग्लिश, हिंदी की तीन किताबें हैं, इंग्लिश की तीन किताबें हैं, एक वर्कबुक लगा रखी है उन्होंने, उसके बाद साइंस है, ये है, वो है, दुनिया भर की, मतलब उन्नीस किताबों का चौ-, तीसरी चौथी क्लास के बच्चों को उन्नीस किताबें उस स्कूल ने, प्राइवेट ने, फलाने ने लगा रखी है। आप सिर्फ तीन किताबें पढ़ाते हो, तो मेरा बच्चा जो है वो उन्नीस किताबें पढ़ने वाले से कैसे मुकाबला करेगा? फिर आपने ये घटिया किताबें लगा रखी है, देखो इस किताब की क्वालिटी देखो। तो उसमें से एक पेरेंट बोला कि सर एक बात बताओ, ये जो किताब है ये चार सौ रुपये की किताब है प्राइवेट वाली जो थी, और ये आपकी वाली सिर्फ साठ रुपए की किताब है। साठ रुपए की चीज चार सौ रुपए वाली चीज का कैसे मुकाबला कर सकती है? तो जब हमने ये तर्क सुना, हमने तो माथा पीट लिया। और हम उन पेरेंट्स को, और वो they were a group of parents, उनको हम लोग आधा घंटा समझाते रहे कि नहीं सर ये बहुत अच्छी बात, मतलब हमने बहुत अच्छा सिलेबस हम चला रहे हैं, बच्चों के लिए इतना ही पर्याप्त होता है, इसी को कायदे से पढ़ाना होता है, ये वो हमने बहुत समझाने की उनको कोशिश की। फिर हमने कहा सर ये जो प्राइवेट प्रकाशन है, उन्नीस किताबें अगर हम लगाते हैं तो आपको मालूम है इस एक किताब में स्कूल को कितना कमीशन मिलता है? चालीस परसेंट, पचास परसेंट, सिक्सटी परसेंट तक कमीशन होता है। मैंने कहा ये जो एनसीईआरटी की किताब है ये डेढ़ सौ रुपये में आपके बच्चे का बैग बन जाता है, ओनली हंड्रेड फिफ्टी रुपीज में, छोटी क्लास में। बड़ी क्लास में तीन सौ चार सौ का बन जाता है। पर मैंने कहा जब प्राइवेट आप किताबें लगाते हैं स्कूल में और उन्नीस उन्नीस किताबें लगाते हैं तो पांच हजार चार हजार रुपए का बैग बनता है बच्चे का।
और एक बात जान लीजिए कि जब चार हजार रुपए का आप बुक्स लेते हैं तो उसमें forty percent, fifty percent commission school को मिलता है, मतलब हर बच्चे से दो हजार रुपए मिलते हैं स्कूल को। तो हमने तब ये धंधा नहीं किया हुआ अपने स्कूल में। हम एनसीईआरटी की बुक्स चलाते हैं और एनसीईआरटी में तो बुक सेलर बेचारे को कुछ नहीं बचता, इतने खर्चे हो जाते हैं उसको जलंधर से लाने के, इसलिए उसमें कोई कमीशन खोरी नहीं होती। और these are the best books NCERT की, और इनको कॉपी करके ही ये सारी प्राइवेट किताबें लिखी जाती हैं। एनसीईआरटी की बुक्स को डेवलप होने में बीस साल लगते हैं। पूरे देश के शिक्षाविद इकट्ठे होके कई कई सारी वर्कशॉप्स करते हैं, कई सारी मीटिंग्स होती हैं, तब जाके एक बुक लिखी जाती है। फिर उसके बाद हर साल उस बुक की समीक्षा होती है, उसमें उस के सिलेबस में उसकी जो टेक्स्ट है उसमें जो कुछ भी जो लेसन्स दिए गए हैं, हर साल उनकी एक समीक्षा होती है। फिर हर साल उन किताबों को डेवलप किया जाता है, तब जाके एनसीईआरटी की एक बुक तैयार होती है। एनसीईआरटी की एक बुक तैयार होने में चार पाँच छह साल दस साल लगते हैं। हर साल उसमें कुछ नए चैप्टर्स ऐड होते हैं, कुछ नई चीजें ऐड होती हैं, कुछ पुरानी हटाई जाती हैं। पूरे देश के शिक्षाविद उसमें अपना दिमाग लगाते हैं, समय देते हैं, तब जाके एक पुस्तक तैयार होती है। प्राइवेट प्रकाशन वाले क्या करते हैं, किसी एक लेक्चरर प्रोफेसर को, किसी एक आदमी को अपॉइंट किया, उसको दस बीस पचास हजार रुपए दिए, उसने एक किताब लिख के आपको वो कॉपी पेस्ट, एक इधर से उठाया, एक उधर से उठाया, एक उधर से उठाया लेसन, इधर कॉपी पेस्ट किया, एनसीईआरटी की बुक सामने रख ली, उसके पैटर्न को फॉलो करते हुए एक किताब लिख के दे देते हैं। प्राइवेट प्रकाशन वाले उसको छाप देते हैं, पचास रुपए की किताब पाँच सौ रुपये में बेचते हैं। हाँ, होती कलरफुल है, कागज़ थोड़ा और अच्छा होता है, बाइंडिंग थोड़ी और अच्छी होती है। एनसीईआरटी सरकारी प्रकाशन है तो उसकी कागज़ की प्रिंटिंग की और बाइंडिंग की क्वालिटी थोड़ी पुअर होती है, तो आप अपना उसको दस रुपये की दे के बीस रुपये की जिल्द मढ़वा लो, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है आपको तो। पर किताब का टेक्स्ट तो खराब नहीं है ना। तो अब हमने पेरेंट्स को ये बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश की, पर वो बिल्कुल समझने को तैयार ही नहीं थे। तो हमारे जो चेयरमैन साहब ने, बड़े अनुभवी आदमी हैं, उन्होंने कहा कि अच्छा अच्छा ठीक है, उनको और लोकल बिजनेसमैन है, बहुत अच्छे बड़े प्रभावशाली व्यक्ति हैं, सामाजिक व्यक्ति हैं, उन्होंने उन, और पेरेंट्स भी सब लोकल ही थे, तो उन्होंने उनको सबको समझा बुझा के भेज दिया। और हमें ये कहा पंजाबी में, they are like family to us, उन्होंने कहा ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਖੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਲੂਣ ਦੇ ਰਹੇ, आप गधों को नमक दे रहे हैं, आपको पैसे काटते हैं। वो कहते हैं ना आपने सिर्फ तीन किताबें लगाई हैं, चार किताबें, फलाने स्कूल में उन्नीस किताबें लगी हैं, आप पच्चीस किताबें लगाओ। जब वो इसी में खुश हैं और आपके स्कूल को घटिया बता रहे हैं, तो ठीक है भैया उनको खुश करो ना, हमें भी चार लाख चार पैसे आने दो, लगा दो प्राइवेट, आप भी पढ़ाओ बीस किताबें पच्चीस किताबें, वो मॉरल एजुकेशन पढ़ाते हैं, आप और उसमें चार एजुकेशन ऐड कर दो। और इस प्रकार पेरेंट्स ने दबाव देके, agitation करके, बार बार धरने देके, पूरे इलाके में हमारी निंदा करके कि बहुत ही घटिया स्कूल है, पढ़ाई होती ही नहीं यहाँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ तीन किताबें हैं, बच्चे सारा दिन खेलते ही रहते हैं, सारा दिन बच्चे लाइब्रेरी की बुक्स पढ़ते हैं, यहाँ स्पोर्ट्स की एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ पढ़ाई कम होती है, एक्टिविटी ज़्यादा होती है, क्योंकि हम एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग कराते थे। तो पेरेंट्स ने मजबूर हमें कर दिया कि हम भी प्राइवेट प्रकाशन लगाएं, हम भी बीस किताबें का एक बहुत बड़ा पांच हजार रुपए का बैग बच्चे का तैयार करें, हम भी बच्चे को एकदम गधा बना दें, हम भी बच्चे को वही रोट एजुकेशन, वही होमवर्क, वही क्लास वर्क, वही कॉपी काली, सारी एक्टिविटीज बंद कराओ, बच्चों के स्पोर्ट्स के पीरियड बंद करो, घर पे तो खेलते ही हैं बच्चे, स्कूल में खेलने की क्या जरूरत है, लाइब्रेरी का बिल्कुल, लाइब्रेरी की एक्टिविटी बिल्कुल बंद कराओ। मैं, मैंने अपने स्कूल में लाइब्रेरी के क्या रिफॉर्म्स किए थे, मैं आपके लिए इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, ये मुझे याद नहीं आ रहा, शायद मैंने पहले भी बताया, चलो दोबारा सुना देंगे वो किस्सा। तो लाइब्रेरी की किताब, कहानी की किताब पढ़ने से क्या फ़ायदा होगा, एग्जाम कोई कहानी की किताब से थोड़ी ना आएगा, कोर्स की किताब पढ़ाओ, क्वेश्चन आंसर रटते ही नहीं आपके बच्चे, मेरे बच्चे को कुछ भी याद नहीं है, मैंने एक क्वेश्चन पूछा था उसने उसका आंसर नहीं मुझे रट के सुनाया। These are the criteria. तो पेरेंट्स ने साहब ज़बरदस्ती हमारे यहाँ प्राइवेट प्रकाशन की किताबें लगवाई। फिर साहब आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ने लग गई पंजाब में, और फिर हमारे गेट पे धरने शुरू हो गए, हाय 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 हाय, एनसीईआरटी की किताब लगाओ, प्राइवेट किताब बंद करो, बंद करो। बड़ा ज़बरदस्त agitation हुआ था दो हज़ार सत्रह में, जब पिछली बार आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ी थी। इस बार जैसे ही आम आदमी पार्टी की सरकार आई है अभी एक हफ्ता पहले, आज हमारे स्कूलों के गेट्स पे आम आदमी पार्टी के तथाकथित आगू, मेरी वाइफ ने आज प्रिंसिपल, वहाँ प्रिंसिपल्स की मीटिंग में डीसी से एक बात कही, उन्होंने कहा ये बताइए ना, पेरेंट तो इतनी फैसिलिटीज चाहता है स्कूल में, उसको आरओ का पानी चाहिए, हर क्लास के बाहर एक दाई हमेशा खड़ी रहनी चाहिए, स्कूल की जो टाइल्स हैं वो टाइल्स जो एकदम लिस्ट लिस्ट चमचम चमकनी चाहिए, रिसेप्शन पे एसी चाहिए, हर क्लासरूम में एसी चाहिए, बस भी एसी चाहिए, बस में एक ड्राइवर चाहिए, एक खलासी चाहिए, प्लस एक मेड भी चाहिए। वो बच्चे को उंगली पकड़ के उतारे, हो सके तो रोड क्रॉस कराए, अगर घर नजदीक है तो घर तक छोड़ के आए।
पेरेंट्स को तो साहब ये फैसिलिटी चाहिए, एकदम फर्स्ट क्लास मैनिक्योर्ड प्लेग्राउंड चाहिए, लॉन चाहिए, पूरी एकदम संगमरमर और ग्रेनाइट से बनी हुई बिल्डिंग चाहिए, भव्य एकदम आलीशान पैलेस की तरह, सेवन स्टार होटल की तरह स्कूल चाहिए, हर कमरा एसी चाहिए, सेंट्रल एसी स्कूल चाहिए। पेरेंट की अपेक्षाएं ये हैं। प्रिंसिपल, स्कूल की टीचर ऐसी होनी चाहिए जैसे कटरीना कैफ हो, एकदम स्मार्ट सुंदर। इसके पे भी एक किस्सा मैं आपको बताऊंगा। हमारे चेयरमैन साहब तो कहते होते हैं कि टीचर सोहनी होनी चाहिए, बेशक घट पढ़ावे, सुंदर, एकदम सुंदर सलोनी, एकदम हीरोइन मटेरियल टीचर होनी चाहिए। नॉलेज वॉलेज कौन पूछता है? मैं इस पे एक अलग से आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा, सुनाऊंगा सारा किस्सा वो। तो पेरेंट की ये एक्सपेक्टेशन है स्कूल से। अच्छा तुसी लोकल टीचर रखे आ, ना ना ना, पेरेंट ये एक्सपेक्ट करता है कि हम टीचर्स जो है दिल्ली से लाए, देहरादून से लेके आए, साउथ से लेके आए, फर्राटे से अंग्रेजी बोलने वाले लेके आए। टीचर बेहद खूबसूरत होनी चाहिए और फर्राटे से अंग्रेजी बोलनी चाहिए, लंबी छरहरी पतली होनी चाहिए, गोरी चिट्टी होनी चाहिए, महंगे महंगे कपड़े पहनती हो। पेरेंट्स की ये एक्सपेक्टेशन है स्कूल से। वो स्कूल में नहीं अपना बच्चा भेजते, वो सेवन स्टार होटल में अपना बच्चा भेजता है। उसको स्कूल बस की सेवा अपने घर के गेट के सामने चाहिए। सौ मीटर दूर अगर बस का स्टॉप बना दिया जाए तो पेरेंट को नहीं चाहिए ना, मेरे घर के सामने से बच्चा उठाओ। हम कहते हैं जी गांव के बाहर सारे बच्चे इकट्ठे हो जाएं तो स्कूल बस का बहुत टाइम बचता है, गांव की गलियों में नहीं घुसना पड़ता। पेरेंट कहता है ना ना ना, मेरे घर के दरवाजे से बच्चा उठेगा, मैं क्यों बाहर मेन रोड पे अपना बच्चा भेजूं। पेरेंट को ये सारी फैसिलिटीज चाहिए, उसके लिए वो पे करने को तैयार है। दूसरी चीज, सस्ते स्कूल नहीं चलते। जितना मैं इस पे भी आपको एक अलग से एपिसोड बताऊंगा, मेरे लाइफ का ये पर्सनल एक्सपीरियंस है। जितना महंगा, जितना बड़ा स्कूल, जितना बड़ा ब्रांड, उतना सक्सेसफुल। जितनी भव्य आलीशान बिल्डिंग, उतना सक्सेसफुल स्कूल। उसके लिए पेरेंट पैसे देना चाहता है। आप सस्ता स्कूल चलाइए, मैं तो कहता हूं मैं तो पेड़ के नीचे बैठ के स्कूल चला सकता हूं, कोई नहीं है भेजेगा अपना बच्चा। स्कूल एक स्टेटस सिंबल है आज समाज में, उसी के अनुरूप उसका मेंटेनेंस होना चाहिए, उसका रंग रूप होना चाहिए। पेरेंट उसके लिए पैसा खर्चता है। पेरेंट लोगों को बताता है कि मैं फलाने स्कूल में अपना बच्चा पढ़ाता हूं, साल के इतने लाख रुपए लगते हैं, बड़े गर्व से बताता है वो। लोग अपनी कारों के पीछे स्कूल का नाम लिखते हैं।
यादवेंद्रियन, हमारा बच्चा यादवेंद्रा स्कूल में पढ़ा है, पढ़ा होता है ऐसे तीस साल पहले, बच्चा उनका हो गया पचपन साल का, पर आज भी अपने स्कूल के पीछे स्टिकर लगाता है कि मैं यादवेंद्रा पब्लिक स्कूल का पढ़ा हुआ हूं, I am a Bishop Cottonian. तो स्कूल that status symbol. आम आदमी पार्टी कहते हैं पैसे क्यों लेते हो, हम नहीं पैसे लेने देंगे, स्कूल के अंदर धरना देंगे, प्रिंसिपल के ऑफिस में घुस जाएंगे, फीस नहीं लेनी आपने। ये आज की तारीख में, ये आज की घटना पंजाब की मैं बता रहा हूं। और पंजाब सरकार का एक अधिकारी कहता है, sir these are rogue elements. Principal कहती है कि जब पेरेंट्स खुशी खुशी अपना बच्चा भेज रहा है और हर फैसिलिटी के लिए पैसे दे रहा है और बिना पैसे के इतनी फैसिलिटीज नहीं दी जा सकती, टीचर्स को इतनी अच्छी सैलरीज, जो अच्छी सैलरीज है वो नहीं दी जा सकती। आप टीचर को एक्सपेक्ट करते हैं, आपके टीचर भाई तीन हजार रुपए के टीचर तो स्कूल रख नहीं सकता। अब आप चाहते हैं कि टीचर को तीस से चालीस हजार रुपये सैलरी दी जाए, वो जलंधर से पचास किलोमीटर दूर सुल्तानपुर लोधी में पढ़ाने आए, पैसे ना दें हम। एक प्रिंसिपल ने वहां कहा कि इलाके के सारे सरकारी स्कूलों के प्रिंसिपल और टीचर्स के बच्चे हमारे यहां पढ़ते हैं, अपने स्कूल में क्यों नहीं पढ़ाते सरकारी स्कूल के टीचर्स और प्रिंसिपल अपने बच्चे? क्योंकि वो जानते हैं कि एकदम घटिया स्कूल है आपका, लाखों रुपए की ग्रांट लगती है। एक स्कूल में, हमारे स्कूल के पीछे एक स्कूल है, उसमें चौबीस या पच्चीस लाख रुपया महीना सरकार पैसे देती है और सिर्फ सत्तर या अस्सी बच्चे पढ़ते हैं उस स्कूल में। मैंने एक बार एक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अफसर से कहा था कि अगल बगल के जितने तीन सरकारी स्कूल है ना जी, किसी में साठ बच्चे पढ़ रहे हैं, किसी में अस्सी बच्चे पढ़ रहे हैं, और आपका बजट है इन चार स्कूलों का एक करोड़ रुपया। अब एक काम करो, हमें दे दो एक करोड़ रुपया हर महीने और पूरे इलाके के बच्चे को फ्री पढ़ाएंगे, और वो सरकारी स्कूल के बच्चे भी हमें दे दो, वो टीचर भी हमको दे दो, हम पढ़वा लेंगे उनसे। नहीं, सरकारी स्कूल का कोई टीचर, कोई प्रिंसिपल, कोई मुलाजिम अपने बच्चे को अपने स्कूल में नहीं पढ़ाना चाहता। चाहिए सबको प्राइवेट स्कूल ही, फीस नहीं देंगे, खुद लाख रुपए डेढ़ लाख रुपए तनख्वाह लेंगे। उनका तो जो फोर्थ क्लास पियन है ना, वो भी चालीस हजार रुपए सैलरी ले रहा है।
तो साहब this is the latest report. मैं ये एजुकेशन की सीरीज पे, एजुकेशन पे कि आखिर प्राइवेट स्कूल वालों पे जो आरोप लगते हैं कि साहब ये लूटते हैं, क्यों लूटते हैं, ये लूट कैसे बंद होगी, प्राइवेट स्कूल वालों को लूटने का मौका, ये माहौल किसने बनाया, प्राइवेट स्कूल खोलने की नौबत आई क्यों, आखिर प्राइवेट स्कूल्स के लिए स्पेस किसने क्रिएट किया, कैसे ये स्पेस क्रिएट हुआ, ये बंद कैसे होगा, इन पे अगले आने वाले वीडियोस में मैं इस पे एक सीरीज बनाऊंगा। ये सीरीज जो है प्लेलिस्ट में एजुकेशन नाम से एक मैं एक नई प्लेलिस्ट आज बनाऊंगा। ये वीडियो उस एजुकेशन में जाएगा, एजुकेशन प्लेलिस्ट में, और इस पे पाँच सात आठ वीडियोस मैं बनाऊंगा, क्योंकि ये बड़ा व्यापक विषय है। आप अपने कमेंट्स जो है कमेंट बॉक्स में दीजिए, उसके हिसाब से इस विमर्श को आगे बढ़ाने में सहायता मिलेगी। एक और सूचना है आपके लिए, मैंने एक नई प्लेलिस्ट बनाई है, ओनली मेंबर्स करके आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, उसमें ऐसे वीडियोस हैं जो कि यूट्यूब जिन्हें पसंद नहीं करता परंतु इम्पोर्टेंट है, मेरी किस्सा गोई है और बहुत सारे ऐसे विषय हैं जो कि हम ओपन प्लेलिस्ट में नहीं डाल सकते या नहीं डालना चाहते, या जिनको यूट्यूब जो है वो डीमोनेटाइज कर देता है या एड रिस्ट्रिक्शंस लगा देता है। ऐसे जो वीडियोस हैं वो ओनली मेंबर्स करके जो प्लेलिस्ट है उसमें है, वो आप मेरे यूट्यूब चैनल को ज्वाइन करके इसके मेंबर बनके वो वीडियो भी देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में ओनली मेंबर्स की जो प्लेलिस्ट है, तो मेरे चैनल को ज्वाइन कीजिए, इसके मेंबर बनिए और उस प्लेलिस्ट के सभी वीडियो भी आप देख सकते हैं। उस प्लेलिस्ट में भी मैंने सिर्फ एक वीडियो डाली है, पर मैं बहुत जल्दी रोज़ाना कम से कम एक वीडियो उस प्लेलिस्ट में डालूंगा, and that will be only for members. आज के लिए इस विषय पे इतना ही, इसी विषय पे आगे और विमर्श होता रहेगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.